हालो गाइज वेलकम बैक तो मैं अनदर वीडियो तो यह है मेरा गेट अन्रेडी विथ मी जी हाँ गाइज मैंने सुचा कि हमेशा रेडी होते समय बातचीत करते हैं थोड़ी बहुत तो आज मैं अन्रेडी भी शूट कर लूँ तो यह लूक आपने देखा होगा तो मैंने कि हम जो है जो भी चीज़े करते हैं अपने फेस पे मेकप के बाद वो हम आपके साथ करते हैं जैसे कि मेकप कैसे उतारना चाहिए और क्या-कै चीज़े प्रोसीजर होना चाहिए मेकप को बहुत अच्छे से क्लीन करना पड़ता है गाइस तो यहां पर बस मैं पही आपके शेयर करने जा रही हूं कभी भी make-up लेकर कभी मैं सोईए because इससे आपके skin को बहुत ही जादा हाम हो सकता है so guys यहाँ पे मैं बहुत ही बहुत ही reasonable price वाला blue heaven का micellar water यूज़ कर रही हूं उसके पहले मैंने देखा कि मैंने ring भी नहीं उतारी है तो यहाँ पे मैं अपने ring भी उतार लूँगी सारी जो अल्मस्ट उतार चुकी हूं बस मैंने अपना eye lashes fake lashes भी उतार दी है बहुत हलका मैसूस हो रहा है then यहाँ पे मैं micellar water ले रही हूं then मैं से अपने eyes का जो make-up किया था मैंने वो अच्छे से निकालने के कोशिश कर रही हूं बट इस मेरा mascara और liner रहना अच्छे से निकल नहीं रहा था बट यह reasonable price में है पर इसका मतलब यह नहीं कि इससे अच्छे से clean नहीं होता है अच्छे से clean रहा है थोड़ा सा थोड़ी से महने जादा करनी परती है मतलब अच्छे से क्योंकि जब आप waterproof mascara या waterproof makeup करते हो थोड़ा सा यह micellar water काफी अच्छा है तो देखिए आपने clean तो हो जा रहा है बहुत अच्छे से अच्छे से बट में से क्या problem होती है ना बस सिर्फ इतनी सी problem होती है जो lower water line होती है उसमें थोड़ा सा मेरा काजल वगेरा थोड़ा सा रह जाता है बैनियाब में अपने lipstick को भी clean कर लूँगी अच्छे से clean करने के बाद फिर से एक cotton pad में ही मैं थोड़ा सा फिर से micellar water लूँगी और देन पूरे face पे में अच्छे से पूरे face के make-up को में clean कर लूँगी क्योंकि lipstick फैल गई आई शेडो आई-लाइनर जो भी लगाया था सब को सच्छे से निकल तो गया था बड़ जो चारो तरफ जो face पे फैल गया तो से भी क्लीन करना पड़ता है न भाई तो फूरे face पे मैंने यह भी क्लीन कर लिया है अच्छे से क्लीन करने के बाद आपको करनी है skincare skincare करना बहुत ज़रूरी आपको परता है कि आप makeup करने से पहले skincare करेंगे आप makeup उतारने के बाद भी skincare करेंगे और जहां जहां आपने product लगा है आप महां से अपने product को clean कर दीजिए बनना इससे हाम हो सकता है तो गाइस यहां पर मैं ले रही हूँ good vibes का rose hip face wash बहुत अच्छा वाला face wash है reasonable price में आता है और अच्छा है अच्छा से clean हो जाता है face आपका यहां पर मैं face wash करूँगी face wash से makeup सार उतर गया था अब जो face पर बची कुछी जीज़े ना उनको भी तो wash करना बनता है यहां पर मैंने अच्छे से wash कर लिया है पानी के साथ यहां पर मैं अपने face को bed dry कर रही हूं guys अब मैं क्या करूंगी जो भी routine होता है आप जो भी follow करते हो आप कर सकते हो यहां पर मैं ले रही वाव का vitamin C toner काफी अच्छा mist है काफी अच्छा toner है मैं इसको भी काफी time से use कर रही हूं इससे पहले भी मैंने आपके शाथ इसको share कि काफी अच्छा वाला toner है आप इसको use कर सकते हैं बालों में जो जूड़ा बनाते हैं उससे problem होती है मुझे थोड़ा दर्द होने लगता है तो मैंने सूचा कि इससे भी open कर ही देते हैं loose ball रखना तो यहां पर मैं use कर रही हूं वाओ का vitamin C serum जो की हमारी glowing और healthy skin के लिए काफी अच्छा है माना जाता है vitamin C हमारे skin care काफी फायदे में होता है तो guys vitamin C night skincare में ही आप शामिल करें तो जादा best होगा directly धूप में निकलते हैं वक्त आपको vitamin C कोई भी cheese product नहीं use करना है because इसे आपके skin पर भी हाम हो सकता है आपके skin dull हो सकती है तो guys यह था मैंने लगा लिया serum दने आपर मैं वाओ का vitamin C cream यूज कर रही हूँ सारे product killing आपको description box में मिल जाएंगे I hope आपको मेरा यी वीडियो पसंद आया हूँ get and ready with me so guys चली मिलते हैं next वीडियो में चैनल को subscribe कर दीजेगा वीडियो को like करेगा share करना तुलकुल मत भूलेगा क्योंकि सब कुछ free है okay friends मिलते हैं next वीडियो में bye see you take care